अफगानिस्तान के राष्ट्रपति भवन पर taliban ने पूरी तरह से कब्जा कर लिया है। taliban ने दावा किया है कि अराजकता रोकने के लिए वह kabul में घुसा है। इधर अफगानिस्तान के राष्ट्रपति ashraf ghani देश छोड़ चुके हैं। इसके अलावा कई और सांसद भी देश छोड़कर जा चुके हैं। वहीं taliban विद्रोहियों के डर से आम नागरिक भी अफगानिस्तान छोड़ रहे हैं। काबुल एयरपोर्ट पर बड़ी संख्या में लोगों की भीड़ देखी जा रही है। कई देशों के अधिकारी भी काबुल एयरपोर्ट से रवाना हो चुके हैं। भगदड़ में किसी के घायल होने की खबर नहीं है। इसी बीच काबुल एयरपोर्ट पर फायरिंग की खबर है। हालांकि अभी तक गोलीबारी में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है, लेकिन एयरपोर्ट पर हर तरफ भगदड़ की स्थिति मची है। फायरिंग के बाद मची भगदड़ में कई लोगों को घायल होने की खबर भी है। फिलहाल अमेरिका ने काबुल एयरपोर्ट को अपने कब्जे में ले लिया है। सोशल मीडिया पर एक यूजर ने काबुल एयरपोर्ट पर अफरा तफरी का वीडियो भी शेयर किया है, जिसमें देखा जा सकता है कि बड़ी संख्या में लोग इधर उधर भाग रहे हैं। इसमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। taliban के कब्जे के बाद अफगानिस्तान के हालात को लेकर पूरी दुनिया चिंतित है। अफगानिस्तान के हालात को लेकर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक होने जा रही है। भारतीय समय के अनुसार शाम साढ़े सात बजे बैठक होगी। बैठक की अध्यक्षता भारत करेगा। ट्रंप ने खड़े किए सवाल। वहीं अफगानिस्तान में बिगड़े हालात पर अमेरिका की नीतियों को लेकर अब उसी देश के भीतर सवाल उठने लगे हैं। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये अमेरिका की सबसे बड़ी हार है। kabul में राष्ट्रपति पैलेस पर taliban के कब्जे और ashraf ghani के देश छोड़ जाने की खबर के बाद ट्रंप ने यह बयान दिया। हालांकि अमेरिकी विदेश विभाग ने इन सभी आरोपों से इनकार किया है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।